नबस्तना आप देख रहे हैं चनसप्ता.com देश में नोट बंदी को लेकर पैदा होई हलातों पर शुकष्वार को सुप्रीम कोट और कॉलकता हाई कोट में सुनवाई हुई जहां एक और सुप्रीम कोट ने नोर्बंदी को एक गंभीर समस्या करा दिया वही कौलकता हाइग कोट ने इसे बिना सोचा समझा फैसला बताया सुप्रीम कोट ने इस मामले में सुनवाई करते हुए इस पर फिलहार रोग लगाने से इंकार कर दिया है कोट ने कहा कि लोग इस मामले को लेकर हाई कोट जा रहे हैं जिससे पदा चला है कि ये मामला काफी कंभीर है अलग-अलग हाई कोटों में चल रहे नोट बंदी के मामलों की सुनवाई पर रोक लगाते हुए सुप्रीम कोट ने कहा कि उन मामलों को ट्रांसफर करवाने की ये ट्रांसफर पेटिशन दाखिर करनी होगी जीज जस्टिस में कहा कि स्थिती कंभीर है ऐसे हलाग में गलियों में दंगे भी हो सकते है उन्होंने सरकार से सवाल किया कि आपने 500,000 रुपे के नोटों को बन किया है लेकिन 100,000 रुपे के नोट का क्या हुआ वही कोट ने ये भी पूछा कि पिछली बाए आपने कहा था कि आप जनता को राहत देने की दिशा में काम कर रहे है लेकिन आपने तो रग्म को घटा कर 2000 रुपे कर दिया है समस्या क्या है? क्या ये प्रिंटिंग से जुड़ी दिक्कत है? वही दूसरे और कॉलकता हाइकोट ने नोट बन्दी पर सुन्वाई करते हुए केंग्र सरकार को फटका लगाई है हाइकोट ने कहा कि सरकार रोज इस मामले में लिये गए फैसलों को बदल रही है जो की ठीक नहीं है नोट बन्दी की दसवे दिन भी देश में हलाग जसके तस हैं बैंकों और एटियम के बाहर लंबी लाइनों में लोग परिशान हो रहे हैं वहीं अपने बेटे की बिमारी का जिक्र करते हुए जज ने कहा कि मेरे बेटे को डेंगू है लेकि अस्पताल वाले कैश नहीं ले रहे है साथ हाइकोट ने कहा कि नोट बन्दी के फैसले को लागू करते वक सरकार ने अपने दिमाग का सही इस्तिमाल नहीं किया है आप तके लिए इतना ही देशादुनिया के और अधे खबरों के लिए देखते रहें